नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम लेकर आए हैं वृत्त यानी circle. circle के बारे में जो अलग-अलग उसकी डेफिनेशंस हैं, उसके पार्ट्स की और circle से रिलेटेड हम आज कितना कुछ समझ सकते हैं, इसके लिए आपको इस वीडियो को अंत तक बिल्कुल ध्यान से देखना होगा। और आज हम circle यानी वृत्त के बारे में देखते हैं। तो वृत्त और हमने जो उससे पिछले वीडियो में देखा था उसमें हमने गोला या स्फीयर लिया था। वैसे हमें सबसे पहले circle या वृत्त लेना चाहिए क्योंकि वो टू डायमेंशनल है और जो गोला रहता है वो थ्री डायमेंशनल यानी त्रिविमीय आकृति रहती है। लेकिन फिर भी हमने गोले को पहले ले लिया, आज हम वृत्त ले रहे हैं। तो वृत्त में और गोले में क्या डिफरेंस है, तो हमने देखा था कि ये था गोला और वृत्त में हम देखते हैं कि ये है वृत्त या वृत्ताकार, अपन ये कहेंगे ये वृत्ताकार चकती है। तो ये इनमें दोनों में डिफरेंस क्या है, तो क्या रहता है कि एक स्थिर बिंदु से यदि हम गोले को कहें तो किसी स्पेस में या अंतरिक्ष में, ये अंतरिक्ष है पूरा थ्री डायमेंशनल है, तो अंतरिक्ष में किसी स्थिर बिंदु से कोई एक पॉइंट स्थिर है तो स्थिर बिंदु से समान दूरी पर, यानी जो दूरी रहती है वो उसको रेडियस कहेंगे हम, तो किसी स्पेस में स्थिर बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं का समुच्चय स्फीयर या गोला कहलाता है। क्योंकि जैसे मान लो कि ये आपका एक स्थिर बिंदु है और समान दूरी पर इधर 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 हम जितने भी बिंदु लगा सकें इस साइड, इस बिंदु के चारों ओर जितने भी हम बिंदु होंगे उनका जो कलेक्शन है उनको मिलाने से जो आकृति बनती है वो क्या बनेगा, एक स्फीयर बन जाएगा। लेकिन वृत्त में क्या होता है, किसी समतल में, वृत्त में समतल रहता है कि किसी समतल में एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर स्थित बिंदुओं को मिलाने से बनी आकृति या बिंदुओं का समुच्चय वृत्त कहलाता है। तो उसमें क्या रहता है कि जैसे इस प्रकार से अपन देखते हैं, ये है इसमें कि जैसे यहाँ पे कोई स्थिर बिंदु हो गया और स्थिर बिंदु से समान दूरी पर, यानी यहाँ से इधर, इधर से ये समान दूरी पर जब हम बिंदुओं को मिला देंगे तो ये एक वृत्त की आकृति बन जाएगी। तो उसमें समतल रहता है और गोले में स्पेस या आकाश रहता है, बस यही है। और पूरी डेफिनेशन सेम है। उसमें भी एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर, इसमें भी एक स्थिर बिंदु से समान दूरी पर, बस इसमें किसी समतल में है और उसमें यानी गोले में किसी आकाश में। तो ये दोनों इसकी जो अपन डेफिनेशन को समझ सकते हैं। तो ये आपका वृत्त है, तो वृत्त में हम यदि आधा इसको अलग कर दें तो जो आकृति रहती है इस प्रकार से, जैसे ये पूरा वृत्त है और यहाँ पर इसका केंद्र होता है, सेंटर यहाँ पर। तो यदि हम इसको अलग कर दें तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, अर्धवृत्त। तो ये दोनों हो जाएंगे अर्धवृत्त, और यदि हम इनको जोड़ दें तो ये पूरा का पूरा एक वृत्त बन जाएगा। पिछले वाले वीडियो में देखा था तो जो अर्धवृत्त है वो दोनों सर्वांग सम आकृतियाँ होती हैं एक दूसरे की, क्योंकि एक दूसरे को ढक लिया तो जिनकी त्रिज्या समान है तो समान त्रिज्या के जितने भी वृत्त होंगे वो सारे सर्वांगसम होंगे, क्योंकि समान त्रिज्या होना चाहिए। जैसे अब आपने ये देखें कि इस वृत्त की जो त्रिज्या है और इसकी जो त्रिज्या है वो सेम है। कैसे, हम इसको इधर लगा के देखते हैं और इसको लगा के देखते हैं तो ये दोनों को इसमें एक दूसरे से ढक लिया तो ये दोनों वृत्त सर्वांगसम हैं यानी कॉन्ग्रुएंट हैं। तो इक्वल रेडियस के जितने भी circle होंगे, समान त्रिज्या के जितने भी वृत्त होंगे, सारे के सारे सर्वांगसम होते हैं। और जो सर्वांगसम है वो समरूप तो होंगे ही, सिमिलर तो होंगे ही। जी दो त्रिज्या हैं, बीच में एंगल, जो सेंटर पे एंगल इसमें ज़्यादा बन गया, तो जो एंगल जो एंगल केंद्र पर जो कोण होगा उसके हिसाब से त्रिज्या और केंद्र पर बने कोण के हिसाब से हम इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं। तो ये फॉर्मूला साइड में आपने देखा है, ये साइड में लिखा हुआ आपको दिख रहा होगा कि इस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कैसा क्या होता है, थीटा बटे तीन सौ साठ गुणा पाई आर स्क्वायर. थीटा क्या है, केंद्र पर बना कोण, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, आर इसकी त्रिज्या है। पाई का मान बाईस बटे सात अपन लिख सकते हैं, उसमें लिखा रहता है क्वेश्चन में, अन्यथा पाई की जगह पाई ही रहने दें, कोई दिक्कत नहीं है। अब अपन मान के चलते हैं कि ये आपका एक circle है और जिस circle की परिधि है, ये परिधि होती है सरकमफेरेंस, तो जो चारों ओर के घेरे की जो लंबाई रहती है वो इसकी परिधि होती है। तो वृत्त की परिधि क्या होती है? टू पाई आर. आर वही त्रिज्या है। तो इसकी यदि हम जैसे हमने किनारे पर एक कील लगाई और इस कील पे एक धागा लगाया और उस धागे से किनारे किनारे धागे लगाते जाओ, लगाते जाओ, लगाते जाओ और उस धागे को ऐसे हमने किनारे से लगाते हुए लगाते गए, लगाते गए और उसी कील तक धागा लाओ जहाँ से हमने स्टार्ट किया था और उसको अपन कैंची से काट लें। उस धागे को सीधा करके नाप लें। जितने सेंटीमीटर, मीटर, जितने का भी वो लंबाई का धागा होगा वही इसकी परिधि या परिमाप कहलाएगी। हमने क्या किया, एक बिंदु जे मान के लिया, एक बिंदु इसको मान लिया, इन दोनों को मिलाया तो इसको हम कहेंगे जीवा। जो वृत्त की क्या हो गई, जीवा यानी कॉर्ड। कॉर्ड क्या है, वृत्त की जीवा क्या हो जाएगी कि वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदु, परिधि पर कोई दो बिंदु हैं, परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड वृत्त की जीवा कहलाता है। तो ये भी वृत्त की जीवा है। यदि हम इसको यहाँ पे मिला दें इस प्रकार से, ये भी वृत्त की जीवा है, पर ये थोड़ी उससे बड़ी हो गई। यदि हम इसको और नीचे मिला दें, एक बिंदु तो यहाँ पे है ही, दूसरा बिंदु बदलते जा रहे हैं हम, इसको ऐसे ही हम जहाँ पे मिला दें ऐसा, तो ये भी वृत्त की जीवा है, पर वो छोटी हो गई। तो ऐसी सबसे बड़ी जीवा कौन सी होगी, हम इसको एक बिंदु तो ये फिक्स मान लो, आप खुद ही आप देख सकते हो, स्वयं देख सकते हो कि इसको हम यहाँ से ले जाएं केंद्र से, सेंटर से, सेंटर से निकालते हुए ऐसे सीधा ले गए तो जो ये भी जीवा है, पर वो जीवा वृत्त की सबसे बड़ी जीवा है, क्योंकि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा उसका व्यास कहलाती है। व्यास क्या होता है कि वृत्त की परिधि पर दो बिंदुओं को मिलाने वाला ऐसा रेखाखंड, वृत्त की परिधि पर स्थित दो बिंदुओं को मिलाने वाला ऐसा रेखाखंड जो केंद्र से होकर जाए। यानी यहाँ पर वृत्त की परिधि पर एक बिंदु ले लो और यहाँ पर ले लो, उसको मिला दो और केंद्र से जाए तो वह व्यास हो जाएगा। यहाँ पर ले लो, उसी केंद्र से जाने वाला एक इसके सामने ले लो, इसको मिला दो तो, तो भी एक व्यास हो जाएगा। कितने व्यास होती हैं इसमें? इनफाइनाइट, अनंत। क्यों कि कोई भी बिंदु ले लो और केंद्र से जाने वाला अपोजिट साइड में एक दूसरा बिंदु ले लो तो उसको मिला दो तो एक व्यास फिर से बन जाएगा। तो ऐसे कितने व्यास होंगे? इनफाइनाइट, अनंत व्यास होंगे, पर उन सब की लेंथ इक्वल होगी, क्योंकि यहाँ से लेके यहाँ तक की लंबाई बराबर है, यहाँ से यहाँ तक को यदि मिला दें तो उसकी लंबाई बराबर है। जैसे मान लिया कि एक व्यास हम इधर कर दें, यहाँ से कर दें, इसको एक दूसरी रबड़ लगा दें और केंद्र से जाते हुए जी इस प्रकार से इसको अपन मान के चलते हैं जी सेंटर से पास हो रही है, तो ये आपको एक दूसरा व्यास हो गया। तो इसकी लंबाई और इसकी लंबाई दोनों की लंबाई कैसी होगी, बराबर। तो ये आपका व्यास, तो यानी व्यास भी वृत्त की एक जीवा है। जीवा और व्यास में सिर्फ यही अंतर है कि जो व्यास है डायमीटर, व्यास को अपन डायमीटर कहते हैं इंग्लिश में, तो जो व्यास है वो सेंटर से पास होता है और जीवा तो वृत्त की परिधि पर दो बिंदु होना चाहिए और दो बिंदुओं को मिलाने से जो भी रे, रेखाखंड या लाइन सेगमेंट बनेगा उसको हम जीवा कहेंगे, चाहे वो सेंटर से पास हो या ना हो। पर सेंटर से पास होता है तो वो जीवा व्यास भी बन जाती है और सबसे बड़ी जीवा होती है वो। तो हम इससे बारे में एक जानकारी हमें पता चली कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या होती है, उसका व्यास या डायमीटर जो सेंटर से पास होता है वो सबसे बड़ी उसकी जीवा हो गई। तो वृत्त के केंद्र से जीवा पर यदि हम लंब डालें, परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, तो वो उस जीवा पर यानी कोड पर आ, उसको बाइसेक्ट करता है, उसको समद्विभाजित करता है। तो यदि इसकी जो प्रमेय क्या हो जाएगी कि वृत्त की जीवा पर केंद्र से डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, यानी उसको बाइसेक्ट करता है। तो जो हमने क्या किया, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया। बताना है कि जो जीवा के दो पार्ट हैं ये इक्वल हैं, जीवा के दोनों टुकड़े कैसे होंगे, इक्वल। तो इसको प्रूव करने के लिए अपन क्या करेंगे कि जो जीवा है उसके दोनों सिरों को, एक इसको इसको केंद्र से मिला देंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक सेंटर से मिला देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक भी सेंटर से मिला देंगे। जी अपन ने इसको मिला दिया, जब मान के चलें कि जी केंद्र इसकी जो दोनों सिरों को यहाँ से मिला दिया। अब इसको प्रूव करने के लिए हम क्या है कि ये क्या है त्रिज्या, वृत्त की क्या है त्रिज्या, तो जे भी त्रिज्या है तो इधर भी त्रिज्या है, ये दोनों त्रिभुज हम ले रहे हैं। तो यहाँ से जे भी क्या है वृत्त की त्रिज्या और जे भी वृत्त की त्रिज्या, तो इन दोनों त्रिभुजों में जे दोनों बराबर हैं क्योंकि एक ही वृत्त की त्रिज्याएं बराबर होती हैं। और जे जो लाइन है यानी जो अपने लंब डाला था वो दोनों त्रिभुजों में कॉमन है, उभयनिष्ठ हो गया क्योंकि जे वाली जो लाइन है वो इस त्रिभुज में भी है, इस त्रिभुज में भी है, तो जे लाइन हो गई कॉमन। और जो अपने लंब डाला था तो जे नाइन्टी नाइन्टी का हो गया, यानी हमने तीन चीज़ें बराबर बता दी, एक जे वाली साइड इसके बराबर बता दी और जे वाली लाइन कॉमन हो गई और तीसरा वो एंगल नाइन्टी का हो गया। तो जब भी एंगल नाइन्टी का रहता है और उसमें अपने एक कर्ण यानी हाइपोटेनियस इक्वल बताते हैं तो वो थ्योरम कौन सी हो जाती है, समकोण की कर्ण भुजा प्रमेय। समकोण त्रिभुज की कर्ण और भुजा, अपने एक भुजा बराबर बताई और कर्ण बराबर बताया, तो समकोण त्रिभुज की कर्ण भुजा प्रमेय जिसको अपन शॉर्ट में आर एच एस लिखते हैं। आर एच एस यानी राइट, राइट एंगल hypotenuse side, R H S, right angle hypotenuse side. Right angle यानी समकोण त्रिभुज हो गया और हाइपोटेनियस यानी उसका कर्ण और साइड, तो समकोण की कर्ण भुजा प्रमेय से ये त्रिभुज हो जाएंगे सर्वांगसम या कॉन्ग्रुएंट। तो जैसे ये त्रिभुज कॉन्ग्रुएंट हुए तो इसकी सारी चीज़ें इक्वल हो जाती हैं, संगत वाली करस्पॉन्डिंग साइड इक्वल हो जाती हैं, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल हो जाती हैं, क्योंकि अपन ने पिछले वीडियो में देखा था हमने कि सर्वांगसम में संगत चीज़ें इक्वल होती हैं। तो अब हमें मालूम है कि ये इसके इक्वल था ही, ये कॉमन था, ये 90 का 90 का इक्वल था, तो इसका मतलब है कि अब इस ट्रायंगल की जे साइड बची और इस ट्रायंगल की जे साइड बची। जब ये दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए तो जे साइड इसके इक्वल होगी। जब जे साइड इसके इक्वल होगी इसका मतलब है कि परपेंडिकुलर ने इस जीवा को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया। ये हमारी थ्योरम प्रूफ हो जाती है। तो ये प्रैक्टिकली हम इस चीज़ को कर सकते हैं कि वृत्त की जीवा पर केंद्र से डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है। और दूसरी थ्योरम इसमें कौन सी कर सकते हैं कि जैसे मान लिया कि एक आपकी जीवा ये है, इसी लंबाई की एक दूसरी जीवा भी अपन इसमें ले लें, तो अब ये दोनों जीवा इक्वल हैं। अब हमें प्रूव करना है कि वृत्त की समान जीवाएं, ये वृत्त है और इसमें ये जीवाएं कैसी हैं, दोनों समान, तो वृत्त की समान जीवाएं केंद्र से, जिस केंद्र है बराबर दूरी पर होती हैं, मतलब इस जीवा की केंद्र से जितनी दूरी है इस जीवा की भी केंद्र से उतनी ही दूरी होगी। यानी वृत्त में समान जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। इसको हम प्रूफ कैसे करेंगे, तो वही कि ये जीवा है इसके दोनों सिरों को केंद्र से मिला दें। तो कैसे मिला दें, अपन इसको शॉर्टकट में ऐसे कर दिया तो ये दोनों सिरे केंद्र से मिल गए। इस जीवा के भी दोनों सिरे केंद्र से मिला दें तो अपन ने इसको ऐसा कर दिया तो ये भी अपने केंद्र से मिल गए। अब अपन क्या कर रहे हैं कि जो जीवा थी अपन को दिया क्या था, दो जीवाएं थी समान थी, बस केवल वही दिया था। रचना क्या की हमने कि जैसे मान लीजिए इसका नाम था ए बी और इसका सी डी, तो ए ओ, ओ इसका सेंटर हो गया, तो ए ओ बी ओ सी ओ और डी ओ को मिलाया। ये तो हमने मिलाया था, ये दिया थोड़ी था, दिया तो हमको ए बी और सी डी दो जीवाएं समान दी थी। तो हम क्या लिखेंगे, दिया है मैं कि दिया है दो समान जीवाएं ए बी और सी डी हैं, किसकी, एक वृत्त जिसका केंद्र ओ त्रिज्या आर, यानी आर त्रिज्या का कोई वृत्त है, उसकी दो जीवाएं ए बी और सी डी समान है। हमको सिद्ध करना है कि इनकी केंद्र से दूरी समान है, समान जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। तो अपन रचना में क्या लिखेंगे कि ए ओ बी ओ सी ओ डी ओ को मिलाया, मतलब इनके सिरों को केंद्र से मिलाया। अब हम क्या करें कि इससे सेंटर पर एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें।
यहाँ से हम क्या करें, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करें, लंब डालें और एक यहाँ से भी लंब डालें, है ना। तो यहाँ से लंब डालेंगे, एक यहाँ से ऐसा, इस प्रकार से। जीवा पर डाला गया लंब जीवा को समद्विभाजित करता है, तो यहाँ से अपन परपेंडिकुलर करेंगे तो मान लो छः की जीवा है, छः सेंटीमीटर की, तो ये तीन की हो जाएगी, और ये भी छः की है तो वो भी तीन की हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। तो जब सेंटर से परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे तो ये दोनों बराबर हो जाएंगी। तो अब क्या है कि जे साइड इसके इक्वल, कर्ण इसका बराबर था ही, और लंब डाला था तो समकोण की कर्ण भुजा प्रमेय से छोटे त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएंगे, तो छोटे त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएंगे तो ये जो परपेंडिकुलर है वो इसके इक्वल हो गया, और परपेंडिकुलर इक्वल मतलब है कि इस जीवा की केंद्र से दूरी बराबर, जो लंब बराबर हो जाएगा ना, इसका लंब इसके लंब के बराबर, और लंब मतलब केंद्र से इसकी दूरी, क्योंकि जो दूरी है वो ही तो लंब होगा। तो इसको अपन प्रूफ कर सकते हैं। यदि इसमें किसी को कोई प्रॉब्लम है समझने में तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख के ज़रूर बता दें, जिससे अपन इसको कॉपी पेपर पर लिख कर और उस उसको अपन जो उसकी ड्राइव है उसमें हम उसका फ़ोटो डाल सकते हैं और उसकी लिंक आपको बता देंगे। तो उस लिंक के माध्यम से आप ड्राइव से उस चीज़ को मैनुअली देख सकते हैं कि वास्तव में ये कैसे होगा। तो इससे हम कई और भी प्रमेय प्रूव कर सकते हैं कि जो अभी हमने कौन सी थी कि समान जीवाएं केंद्र से समान दूरी पर होती हैं। इसी प्रकार और कौन सी हो सकती हैं कि केंद्र से समान दूरी पर स्थित जीवाएं समान होती हैं। फिर समान जीवाएं केंद्र पर बराबर कोण बनाती हैं, तो जे वाली तो इसी से ही हो जाएगी, क्योंकि समान जीवाएं, जे जीवाएं कैसी हैं समान, और जे तीनों की तीनों बराबर हैं, तो जे त्रिभुज कैसे हो गए सर्वांगसम। जब सर्वांगसम हो गए तो जे कोण इसके बराबर, इसका मतलब इस जीवा ने सेंटर पे जो एंगल बनाया वही एंगल इस जीवा ने इस सेंटर पे बनाया, यानी समान जीवाएं केंद्र पर समान कोण बनाती हैं, समान कोण अंतरित करती हैं, तो जे वाली प्रमेय कर सकती हैं। तो इस प्रकार से हम इससे circle से रिलेटेड जितनी भी थ्योरम हो सकती हैं वो हम इससे कर सकते हैं। तो अगले वीडियो में हम इन प्रमेयों को और प्रूव करके बताएंगे कि कौन-कौन सी थ्योरम इसमें हो सकती हैं। तो अपन उन प्रमेयों को प्रूव करेंगे और एक वीडियो लेकर आएंगे प्रैक्टिकली पाइथागोरस थ्योरम को कैसे प्रूव कर सकते हैं प्रैक्टिकली तौर पर, यानी प्रैक्टिकल कैसे, मतलब प्रैक्टिकली यानी वास्तव में कि कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है किसी समकोण त्रिभुज में कि नहीं होता, वास्तव में ऐसा हो कैसे जाता है, इसका अर्थ क्या है, इसका कारण क्या है, इसको अपन अगली वीडियो में लेकर आएंगे। तब तक के लिए आप इंतज़ार कीजिए और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। नमस्कार, धन्यवाद।